सो हे गाइस, कैसे हैं आप लोग? सो, आज के इस वीडियो में हम Detailed Review करने के लिए जा रहे हैं HRX X-Drops 16G True Wireless Earbud का। इसे मैंने फ्लिपकार्ट से परचेस किया है चौदह सौ निन्यानवे के प्राइस पॉइंट पे। एंड गाइज इसकी काफ़ी अच्छी तरीके से मैंने टेस्टिंग कंप्लीट कर ली है। ऑलमोस्ट तीन दिन हो चुके हैं इसे इस्तेमाल करते हुए। इस वीडियो को अगर आप लास्ट तक देखते हैं ना तो आपको पता चल जाएगा कि इस ईयरबड को आपको परचेस करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए। Stay with me, I am Chandan Jha and you are watching JHA TECHNO. तो सबसे पहले बात करते हैं इसके लुक्स और डिज़ाइन की। तो यहाँ पे इसका जो चार्जिंग केस है वो आपको कैप्सूल टाइप का डिज़ाइन देखने को मिल जाता है जो ईजिली आपके हथेलियों में आ जाता है। चार्जिंग केस पे ऊपर की साइड से देखते हैं तो आपको HRX की यहाँ पे ब्रांडिंग करी गई है, साथ में ग्लोसी फिनिश का यहाँ पे इस्तेमाल किया गया है। इस ग्लोसी फिनिश पे ईजिली स्क्रैचेज आ जाते हैं, दो दिन में ही काफ़ी सारे स्क्रैचेज आ चुके हैं। बैक साइड की बात करें तो यहाँ पे आपको एक माइक्रो यूएसबी पोर्ट मिलेगा इस चार्जिंग केस को चार्ज करने के लिए। उसी के बगल में आपको एक छोटा सा एलईडी भी देखने को मिल जाता है। ईयरबड्स की बात करें तो दोनों ईयरबड पे आपको एक्स की यहाँ पे लोगो दिया गया है, मार्किंग करी गई है। साथ में दोनों ईयरबड का ऊपर का जो पोर्शन है वो टोटली आपको ग्लोसी फिनिश में मिलते हैं, जिसपे भी स्क्रैचेज ईजिली आपका आ जाता है दोस्तों। इसे इस इसे जब आप अपने कानों में पहनते हो तो ये काफ़ी हद तक जो है काफ़ी कॉम्पैक्ट साइज़ का है, तो काफ़ी बिगर साइज़ का आपके कानों में नहीं फील कराता और काफ़ी सटल और काफ़ी जो है ठीक ठाक आपको लुक ये प्रोवाइड कराता है दोस्तों। वहीं पे अगर बात करें दोस्तों इसके बिल्ड क्वालिटी की, तो गाइज इसका चार्जिंग केस और ईयरबड दोनों आपको प्लास्टिक का इस्तेमाल किया गया है। चार्जिंग केस की बात करूं दोस्तों तो यहाँ पे जो चार्जिंग केस है वो स्टेबल नहीं है। नीचे रखते हैं तो आपका जो है ना बंद रहता है तो ठीक है, स्टेबल है, बट जैसे ही आप ओपन करते हैं तो पीछे की साइड को लुढ़क जाता है। तो यहाँ पे एक ये अनस्टेबिलिटी मुझे देखने को मिली। साथ में जो इसकी बिल्ड क्वालिटी है, इसके प्राइसिंग को देखते हुए मुझे लगता है कि ओके ओके, क्योंकि काफ़ी हद तक लाइट वेट है यहाँ पे और बहुत ज़्यादा चीप तो नहीं कह सकते, लेकिन गाइज अच्छा भी उतना अच्छा भी नहीं कह सकते, एवरेज है। एवरेज से थोड़ा सा मुझे लगता है कि कमी है यहाँ पे। तो यहाँ पे बिल्ड क्वालिटी प्राइसिंग को देखते हुए आप बहुत ज़्यादा कंप्लेन नहीं कर सकते। बात करें इसके कंफर्ट लेवल की, तो यहाँ पे मैंने इसे कंटिन्यू छः साढ़े छः घंटे भी इस्तेमाल करें दोस्तों। यहाँ पे कंफर्ट वाइज ये बहुत ज़्यादा अच्छा है। अब मेरे टेस्टिंग में तो ऐसा ही है, अलग अलग लोगों के ईयर साइज, शेप, डिज़ाइन के ऊपर में भी ये डिपेंड करता है। तो मेरे टेस्टिंग के अंदर में मुझे बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल था और ग्रिप भी काफ़ी अच्छा ये प्रोवाइड करा रहा था दोस्तों। अब बात करते हैं इसके बैटरी डिपार्टमेंट की, तो गाइज यहाँ पे कंपनी ये क्लेम करती है कि चार्जिंग केस और ईयरबड दोनों मिला के आपको अप टू ट्वेंटी आवर्स का प्लेबैक टाइम प्रोवाइड कराता है। अब मैंने चार्जिंग केस को तो पूरी तरीके से टेस्टिंग नहीं करी है, मतलब टेस्ट किया भी है, बट अगर मैं ईयरबड्स की बात करूं तो एक बार फुल चार्ज होने के बाद हाँ हंड्रेड परसेंट वॉल्यूम लेवल पे जब दोनों ईयरबड को आप साथ में इस्तेमाल करते हैं तो लेफ्ट वाला ईयरबड आपको तीन घंटे पाँच मिनट का प्लेबैक टाइम देता है, उसके बाद में बंद हो जाता है। वहीं पे राइट वाला ईयरबड जो है वो आपका पच्चीस मिनट और चलता है, उसके बाद में जाके बंद होता है दोस्तों। तो यहाँ पे ऐसा ही है, मुझे लगता है कि बैटरी जो है वो थोड़ा सा मुझे लगता है कि कम है, थोड़ा क्या कम ही है। यहाँ पे तीन साढ़े तीन घंटे की प्लेबैक टाइम मिलता है हंड्रेड परसेंट वॉल्यूम लेवल पे। हाँ, अगर आप पचास परसेंट पे सुनते हैं तो हाँ शायद साढ़े चार घंटे के आसपास का प्लेबैक टाइम दे देगा सिर्फ ईयरबड। और हाँ, चार्जिंग केस से जो है ना इस ईयरबड को आप तीन बार जो है वो चार्ज कर सकते हैं दोस्तों। तो यहाँ पे यही था।
मुझे लगता है कि बैटरी कैपेसिटी थोड़ी और ज़्यादा होनी चाहिए थी। अब बात करते हैं दोस्तों इसका वाटर सर्टिफिकेशन का। तो यहाँ पे आपको I P x five की वाटर सर्टिफिकेशन मिल जाती है। मैंने काफ़ी अच्छी तरीके से पानी के छींटे वीटे इसके ऊपर में डाले हैं, उसके बाद जब यूज किया तो ये काफ़ी अच्छे तरीके से काम कर रहा था। तो यहाँ पे वाटर सर्टिफिकेशन मिलता है, काफ़ी अच्छा है। अब बात करते हैं दोस्तों जो है इसके कनेक्टिविटी की। यहाँ पे आपको ब्लूटूथ 5.1 का इस्तेमाल किया गया है। स्ट्रेट लाइन में ये आपको लगभग 12 मीटर तक का रेंज प्रोवाइड कराता है, उसके बाद में कट ऑफ होता है। वहीं पर अगर आपके ईयरबड और स्मार्टफोन के बीच में कोई भी डिस्टर्बेंस है, कंक्रीट की वॉल, विंडो, दरवाजे, तो ये आपको ज़्यादा ज़्यादा बहुत ज़्यादा ज़्यादा तो आपको जो है छः मीटर तक का रेंज प्रोवाइड कराता है, उसके बाद में कट ऑफ होना लगता है। और कनेक्टिविटी मुझे लगा है कि यहाँ पे ठीक ठाक ही आपको मिल जाती है दोस्तों। वहीं पे बात करें इसके माइक्रोफोन के परफॉर्मेंस की, तो गाइस दोनों ईयरबड पे आपको एक एक माइक्रोफोन यहाँ पे देखने को मिल जाता है। एंड गाइस मैं आपको साफ साफ बी फ्रेंकली बताऊं तो इंडोर कंडीशन में मुझे इसका माइक्रोफोन लगा है कि ओके है, ठीक ठाक तरीके से काम करता है, सामने वाली पार्टी को जो है आपका आवाज़ जो है ना चला जाता है ईजिली तरीके से। बट यहाँ पे जब आउटडोर की बात करें तो आउटडोर में मुझे बहुत ही ज़्यादा स्ट्रगल करना पड़ा है इसके माइक्रोफोन से। कई बार कई बार ऐसा हुआ है कि मुझे बहुत ही ज़्यादा लाउड जो है वो बात करना पड़ा है, तब जाके सामने वाले पार्टी को आवाज़ जाती है, अदरवाइज नहीं जाती। साथ में बैकग्राउंड में जो नॉइजेज हैं वो भी काफ़ी हद तक सुनाई देता है सामने वाले पार्टी को। तो यहाँ पे माइक्रोफोन वाइज जो है मुझे ये कुछ ज़्यादा अच्छा नहीं लगा। इंडोर के लिए तो ओके, लेकिन आउटडोर के लिए तो बहुत ही ज़्यादा मुझे लगता है कि बेकार है दोस्तों। अब बात करते हैं दोस्तों इसका जो है वो आ जाता है इसके कंट्रोल्स का। तो यहाँ पे आपको दोनों ईयरबड पे ऊपर की साइड में टच सेंसर का इस्तेमाल किया गया है, जिसके थ्रू इन ईयरबड्स को आप ऑपरेट कर सकते हैं। किसी भी ईयरबड को आप एक बार टैप करते हैं तो फ़ोन कॉल को रिसीव और डिस्कनेक्ट कर सकते हैं दोस्तों। वहीं पे अगर आप किसी भी ईयरबड को दो बार टैप करेंगे तो म्यूजिक को प्ले और पॉज कर सकते हैं। राइट वाली ईयरबड को एक बार टैप करते हैं तो वॉल्यूम को इंक्रीज कर सकते हैं आप आराम से। वहीं पे लेफ्ट वाली ईयरबड को एक बार टैप करते हैं तो वॉल्यूम को डिक्रीज कर सकते हैं दोस्तों। वहीं पे राइट वाली ईयरबड को आप तीन बार टैप करेंगे तो सॉन्ग्स को पीछे जंप करा सकते हैं। वहीं पे लेफ्ट वाले को अगर आप तीन बार टैप करते हैं तो सॉन्ग्स को आगे भी जंप करा सकते हैं दोस्तों। वहीं पे किसी भी ईयरबड को आप तीन सेकंड के लिए होल्ड करके रखते हैं तो वॉइस असिस्टेंट को भी एक्टिवेट कर देते हैं दोस्तों। तो यहाँ पे कंट्रोल ठीक ठाक तरीके से काम कर रहा था। और हाँ, इन दोनों ईयरबड को ना आप मोनो और स्टूडियो मोड में इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर चाहिए तो किसी भी एक ईयरबड को आप कानों में लगा लीजिए म्यूजिक या आपका कॉल वगैरह के लिए, और एक को आप चार्जिंग केस में रख सकते हैं, चाहे वो राइट वाला हो या लेफ्ट वाला हो। तो यहाँ पे ये कनेक्टिविटी अच्छी मिल जाती है। अब बात करते हैं इसके ऑडियो डिपार्टमेंट का। तो गाइस यहाँ पे आपको एट एम एम के डायनामिक ड्राइवर का डायनामिक नहीं, एट एम एम का ड्राइवर का इस्तेमाल किया गया है। और अगर मैं बात करूं इसके ऑडियो की परफॉर्मेंस की, तो गाइस जो वॉल्यूम लेवल है, लाउडनेस है, वो बहुत ज़्यादा लाउड यहाँ पे नहीं सुनने को मिला, बट हाँ एडिक्वेट है, एडिक्वेट यहाँ पे आपको लाउडनेस मिल जाती है। अगर मैं बात करूं बेस की, तो गाइस जो लोग बेस हेड टाइप के लोग हैं, जिन्हें काफ़ी थम्पी सॉन्ग पसंद है, तो उनके लिए ये नहीं है उतना ज़्यादा थम्पी यहाँ पे बेस नहीं है, बट बेस भी जो है मुझे लगता है कि एडिक्वेट है यहाँ पे। बेस काफ़ी हद तक डीप है यहाँ पे, और काफ़ी हद तक मुझे लगा कि पंची भी है इसके बेस के अंदर में जो है ना पंचेस भी है यहाँ पे। तो बेस जो है मुझे लगता है कि ओके ओके मिल जाता है आपको। वहीं पे वोकल्स की बात करूँ तो वो काफ़ी हद तक यहाँ पे जो है वो क्लीन आपको सुनने को मिल जाता है। इंस्ट्रूमेंट की सेपरेशन भी काफ़ी हद तक जो है अच्छी यहाँ पे दी गई है। ट्रिबल्स जो है हायर वॉल्यूम लेवल पे मुझे लगता है कि थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ कर रहा है। बट गाइज ओवरऑल इसकी ऑडियो की परफॉर्मेंस जो है वो एक नॉर्मल और एक कैजुअल यूज़र के लिए जो डे टू डे यूज़ करते हैं उनके लिए इसकी ऑडियो की परफॉर्मेंस सुफिशेंट है और मुझे लगता है कि अच्छी यहाँ पे दी गई है दोस्तों। बट हाँ, बेस हेड टाइप के लोगों के लिए नहीं है। जो लोग लाउड म्यूजिक सुनना पसंद करते हैं उन लोगों को इसका ऑडियो का परफॉर्मेंस उतना पसंद नहीं आएगा दोस्तों। तो यही था इसका Detailed Review. उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया। और फाइनल वर्डिक्ट में आपको साफ साफ बताऊँ तो लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए। तो गाइस देखिए, इसके प्राइस पॉइंट को देखते हुए ना चौदह सौ निन्यानवे, उसके प्राइसिंग को देखते हुए बहुत ज़्यादा आपको एक्सपेक्टेशन नहीं करना चाहिए और बहुत ज़्यादा कंप्लेन नहीं करना चाहिए। इस प्राइस पॉइंट पे आपको जो है ना इसकी बिल्ड क्वालिटी ओके ओके मिल जाती है। अलग बात है कि स्क्रैचेज आ जाते हैं इसके ग्लोसी जो पार्ट्स हैं उसके ऊपर में। वहीं पे कंफर्ट लेवल आपको ठीक ठाक काफ़ी अच्छी यहाँ पे मिल जाती है एंड ऑडियो की performance day to day users के लिए अच्छी है दोस्तों। बट गाइज इसका जो माइक्रोफोन की परफॉर्मेंस है वो उतना अच्छा नहीं है आउटडोर कंडीशन में दोस्तों। और हाँ, गेमिंग के लिए तो मैंने आपको बताया नहीं, तो गेमिंग में यहाँ पे लेटेंसी का इशू मुझे लगा है खासतौर पे नेट ओरिएंटेड गेम्स खेलते वक्त में। बट हाँ, यूट्यूब वगैरह पे कोई वीडियो देख रहे हैं तो वहाँ पे आपको काफ़ी अच्छे से काम करा है। तो ओवरऑल मैं आपको बताऊँ दोस्तों तो ठीक है, बट अगर आपका मेन प्रेफरेंसेस है कॉलिंग और गेमिंग तो मैं आपको बोलूँगा कि इससे आप दूर रहिएगा, उतना ज़्यादा अच्छा नहीं है। बट अगर आप एक नॉर्मल यूज़र हैं, ऑडियो वगैरह सुनना पसंद करते हैं कभी कभार, तो आप ले सकते हैं। गाइज ये इसके प्रोज और कॉन्स थे, आपको डिसाइड करना है कि आपको लेना है कि नहीं लेना है। आपकी हार्ड अर्नेड मनी है। मेरा काम था इसके प्रोज और कॉन्स आपको बता देना। जो मैंने टेस्टिंग करी है वो मैंने आपको बता दिया है दोस्तों। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया हो, आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और हाँ, चैनल वगैरह को सब्सक्राइब भी कर लिया कीजिए कभी कभार। Thank you, take care and bye bye.